पशेमंगाल में बीजेपी ने आम इस शाह के लिए महारैली की यूचना बनाई थी लेकिन पार्टी के अर्मान ऐसे बिखरे कि अब शाह को एक खेत में रैली करनी पड़ेगी जी हाँ साथ दिसंबर को होने वाली रैली के लिए जगन नहीं मिल पाई है इसलिए पार्टी ने कुछ बिहार कस्बे के पांच किलोमेटर दूर एक खेत में रैली का आयूजन किया है इसके साथ ही कायरक्रम इस्थल पर कायरकरताओं की भी तैनाती की गई है ताकि अब कोई रुकावट ना सके आगामी लोगसबह चुनाव में बीजेपी का खासा फोकस पश्चिम बंगाल पर है ममतब अनरजी के गड़ में बीजेपी अपनी सियासी जमीन को मजबूती देने की कोशिश में चुटी है इसी के तहट पार्टी सूबे में तीन रथी यात्रा निकालने जा रही है पात, साथ और नौ दिसंबर को बीजेपी 42 लोगसभा सीटों पर यात्रा निकालेगी जिसमें बीजेपी अध्यक्ष अमिच शाहा शिरकत करेंगे शाहा साथ दिसंबर को रथी यात्रा के बाद रैली को संबोधित कर प्रचार कभी गुल भी फूकने वाले हैं लेकिन शाहा की ये रैली किसी शेहर में नहीं बलकि एक खेत में होगी रैली के लिए जगह नहीं मिलने की वजह से कूच बिहार में 16 बिगे के खेत में बीजेपी अध्यक्ष लोगों को संबोधित करेंगे दरसल कूच बिहार की अधिकतर मैदान यहां चल रही रास मेला के लिए बुख है कुछ जगहों पर त्रंडमोल समर्थित खेलों का आयोजन हो रहा है इसे लिए मुखे कस्बे से कम से कम 5 किलोमेटर दोर इस्थित खेत में शाहा की सभ़का आयोजन हो रहा है अंग्रेजी अखबार के खबर के मताबिक पार्टी ने करीब 200 कार्यकरताओं को खेत की रखवाली के लिए दैनात किया है वहीं बीजेपी ने जगह नहीं मिलने को लेकर सत्तारूड टीमसी पर हमला बोला है बीजेपी जिला ध्यक्ष मालती रवा ने कहा कि हमें डर है कि आयोजन स्थल या मंच को नुकसान पहुचाने की कोशिश को सकती है इसलिए कार्यकरताओं को निगरानी रखनी के लिए कहा गया है वहीं बीजेपी के इन आरोपों को खारिज करते हुए सत्तरूड पार्टी ने कहा कि अगर गड़बड हुई तो बदला लेंगे डीबी लाइव की रिपोर्ट हमारे चैनल से जुरे रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें डीबी लाइव सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुशती रहें देखते रहें डीबी लाइव क्योंकि यहां हैं खबरें लगातार